हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे शिक्षा मनोविज्ञान में कुछ महत्वपूर्ण सिद्धांत और उनके प्रतिपादक और या फिर जनक कौन थे। जो ये सिद्धांत दिए हुए हैं, कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सिद्धांत मैं आपके लिए लेके आई हुई हूँ जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो उनके जनक कौन थे या फिर किसने उनका प्रतिपादन किया था। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं मनोविज्ञान के जनक। जब बात करी जा रही है शिक्षा मनोविज्ञान की, तो सबसे पहले मनोविज्ञान के जनक कौन थे? तो मनोविज्ञान के जनक थे आपके विलियम वुंट। सेकंड क्वेश्चन है आधुनिक मनोविज्ञान के जनक। तो आधुनिक मनोविज्ञान के जनक हैं आपके विलियम जेम्स। आपको ये मनोविज्ञान और आधुनिक मनोविज्ञान इन दोनों में डिफरेंस याद रखना है। तीसरा क्वेश्चन है शिक्षा मनोविज्ञान के जनक कौन थे? तो शिक्षा मनोविज्ञान के जनक थे एडवर्ड थॉर्नडाइक। आपको ये तीनों क्वेश्चन ध्यान रखने हैं, मनोविज्ञान, आधुनिक मनोविज्ञान और शिक्षा मनोविज्ञान। तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसमें शिक्षा मनोविज्ञान के जनक जो कि थे आपके थॉर्नडाइक। उसके बाद यहाँ पे मैंने कुछ मनोवैज्ञानिक थे, उन्होंने एक साथ कई सिद्धांत दिए थे, तो मैंने उनको एक साथ रखने की कोशिश की है जिससे कि वो याद करना हमारे लिए इजी हो जाए। अब फोर्थ क्वेश्चन है हमारा प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत किसने दिया था? तो ये दिया था आपका थॉर्नडाइक ने। इस पे मैंने एक सेपरेट वीडियो भी बनाया है। और पांचवा है आपका संयोजनवाद का सिद्धांत। संयोजनवाद का सिद्धांत किसने दिया था? ये भी आपका दिया था थॉर्नडाइक ने। उसके बाद है आपका सिक्स क्वेश्चन उद्दीपन एवं अनुक्रिया का सिद्धांत। तो उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत आप, आपका दिया था थॉर्नडाइक ने। ये सारे सिद्धांत जो हैं थॉर्नडाइक ने दिए थे और थॉर्नडाइक हमारे शिक्षा मनोविज्ञान में बहुत इंपॉर्टेंट मनोवैज्ञानिक है। इनसे इस इन सब से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है सेवेंथ, एस आर थ्योरी के जन्मदाता कौन थे? तो एस आर थ्योरी के जन्मदाता भी आपके थॉर्नडाइक थे। आठवां क्वेश्चन है आपका संबंधवाद का सिद्धांत। संबंधवाद का सिद्धांत भी आपका थॉर्नडाइक ने ही दिया था। अब आपका नौवां क्वेश्चन है बहुखंड या बहुबुद्धि का सिद्धांत किसने दिया था? तो ये भी आपका थॉर्नडाइक ने दिया। ये सारे इतने फोर्थ टू ले फोर्थ टू नाइन्थ आपके थॉर्नडाइक जी द्वारा दिए गए हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है पॉइंट नंबर टेन is बुद्धि परीक्षणों के जन्मदाता। बुद्धि परीक्षणों के जन्मदाता आपके हैं अल्फ्रेड बिने। इन्होंने ही बुद्धियों बुद्धि का परीक्षण या बुद्धि का मापन शुरू किया था। उसके बाद है इलेवेंथ क्वेश्चन है एक खंड या फिर एक कारक बुद्धि भी इसे कहा जाता है। एक खंड बुद्धि का सिद्धांत किसने दिया था? तो ये आपका दिया था अल्फ्रेड बिने ने। दूसरा ट्वेल्थ क्वेश्चन है दो खंड बुद्धि या फिर द्विकारक बुद्धि का सिद्धांत किसने दिया था? ये आपका स्पेयरमैन ने दिया था। ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है द्विकारक बुद्धि का सिद्धांत स्पेयरमैन। इस पे भी मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई है जिसमें जी और एस फैक्टर के बारे में हमने बात करी थी। तो द्विखंड बुद्धि का सिद्धांत दिया है स्पेयरमैन ने। तीसरा आपका तीन खंड बुद्धि यानी तीन कारक बुद्धि का सिद्धांत किसने दिया था? ये भी आपका स्पेयरमैन ने दिया है। और फोर्थ आपका है फोर्टीन्थ आपका है सामान्य व विशिष्ट तत्वों के सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? सामान्य व विशिष्ट तत्वों के, यही जो अभी बात करी थी जी और एस फैक्टर की, वो उसके तत्वों के सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? तो वो थे आपके स्पेयरमैन। तो यहाँ पे बारह से चौदह तक हमारे स्पेयरमैन के बारे में बात की गई है। नेक्स्ट आपका पंद्रहवां पॉइंट है युग्म तुलनात्मक निर्णय विधि के प्रतिपादक कौन थे? तो ये थे आपके थर्स्टन। और सेम उसके बाद सोलहवां है आपका क्रमबद्ध अंतराल विधि के प्रतिपादक कौन थे? तो ये भी आपके थर्स्टन थे। युग्म तुलनात्मक और क्रमबद्ध अंतराल विधि, इन दो ये दोनों विधियां थर्स्टन के द्वारा दी गई थी। अब सत्रहवां है आपका न्यायदर्श या फिर प्रतिदर्श बुद्धि का सिद्धांत किसने दिया था? तो प्रतिदर्श बुद्धि का सिद्धांत आपका थॉमसन के द्वारा दिया गया था। उसके बाद अठारहवां पॉइंट है तरल ठोस बुद्धि का सिद्धांत किसने दिया था? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तरल ठोस बुद्धि का सिद्धांत ये आपका आर बी कैटल के द्वारा दिया गया है। उसके बाद उन्नीसवां पॉइंट है प्रतिकारक सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? तो ये भी आपके आर बी कैटल थे। अब बात करते हैं उन्नीस सॉरी बीसवां है आपका बुद्धि का और बुद्धि खा का सिद्धांत किसने दिया था? तो ये आपका D O D O हैब द्वारा दिया गया था। अब इक्कीसवां बहुत इंपॉर्टेंट है, बुद्धि लब्धि ज्ञात करने के सूत्र जो दिया था, I Q level ज्ञात करने का जो सूत्र दिया था उसके प्रतिपादक कौन थे? तो वो थे आपके विलियम स्टर्न। जो I Q level का प्रतिपादन सूत्र का जो प्रतिपादन किया था वो विलियम स्टर्न द्वारा किया गया था। उसके बाद बुद्धि इकाई का सिद्धांत किसने दिया था? ये आपका स्टर्न, विलियम स्टर्न एवं जॉनसन द्वारा दिया गया था। अब फिर बात करते हैं तेईसवां, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, विकासात्मक मनोविज्ञान के प्रतिपादक कौन थे? तो विकासात्मक मनोविज्ञान के प्रतिपादक थे जीन पियाजे। सेम संज्ञानात्मक विकास के प्रतिपादक का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत किसने दिया था? तो संज्ञानात्मक यानी कॉग्निटिव थ्योरी जो दी गई थी वो आपकी दी गई थी जीन पियाजे द्वारा। उसके बाद है अब पच्चीस अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत। तो अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत इवान पावलोव द्वारा दिया गया था, जो इन्होंने एक कुत्ते पे परीक्षण किया था, ये उनका पावलोव द्वारा अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत दिया गया था। अब बात करते हैं छब्बीस पुनर्बलन या प्रबलन का सिद्धांत। तो ये आपका दिया गया था सी एल हल द्वारा, पुनर्बलन या फिर प्रबलन का सिद्धांत।
अब आगे बात करते हैं व्यवस्थित व्यवहार का सिद्धांत, ये भी आपका सी एल हल हल द्वारा दिया गया था। ये पुनर्बलन और व्यवस्थित व्यवहार ये दोनों सी एल हल द्वारा दिए गए थे। अब आपका है सत्ताईसवां सॉरी अट्ठाईसवां सक्रिय अनुबंधन का सिद्धांत, तो ये आपका दिया दिया था बी एफ स्किनर ने। ये इस पे भी मैंने सेपरेट वीडियो बनाई थी लास्ट। बी एफ स्किनर ने कैसे आपका सक्रिय अनुबंध का सिद्धांत दिया था, क्या उन्होंने प्रयोग किया था। उसके बाद है अधिगम का सूक्ष्म सिद्धांत, ये आपका कोहलर ने दिया था, जो सुल्तान नाम के चिंपैंजी पे उन्होंने प्रयोग किया था, अधिगम का सूक्ष्म सिद्धांत। अब उसके बाद है तीसवां क्षेत्रीय सिद्धांत, जो कि दिया था कुर्ट लेविन ने। क्षेत्रीय सिद्धांत दिया था आपका कुर्ट लेविन ने। अब ये कुछ लास्ट है यहाँ पे, मनोविज्ञान के व्यवहारवादी संप्रदाय के जनक। तो व्यवहारवादी संप्रदाय के जो जनक थे वो थे आपके जॉन we Watson. Watson जो थे वो व्यवहारवादी संप्रदाय के जनक थे। अब यहाँ पे अधिगम या व्यवहार सिद्धांत के प्रतिपादक, तो व्यवहार सिद्धांत के प्रतिपादक क्लार्क हल थे। क्लार्क हल द्वारा ही व्यवहार सिद्धांत प्रतिपादित किया था। उसके बाद है संभावना सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे, तो संभावना सिद्धांत टॉलमैन ने टॉलमैन के द्वारा दिया गया था। अब यहाँ पे ये थर्टी फोर भी बहुत इंपॉर्टेंट है, साइन या फिर चिन्ह का सिद्धांत, ये भी आपका टॉलमैन के द्वारा दिया गया था। अब थर्टी फाइव है सामाजिक अधिगम सिद्धांत, तो ये भी इम्पोर्टेंट है आपका, अल्बर्ट बेंडूरा द्वारा सामाजिक अधिगम का सिद्धांत दिया गया था। अब है पुनरावृत्ति का सिद्धांत, जो आपका दिया गया था जी स्टैनले हॉल द्वारा। पुनरावृत्ति का सिद्धांत जी स्टैनले हॉल ने प्रतिपादित किया था। लास्ट है आपका मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत, तो ये एरिक एरिक एरिक्सन द्वारा दिया गया था। मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत जो प्रतिपादित किया था एरिक एरिक्सन ने। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम फिर नई वीडियो में मिलते हैं कुछ नए ज्ञान के साथ। तब तक के लिए गुड लक फ्रेंड।